एक बार फिर से आपका welcome है Zoom Institute के इस यूट्यूब चैनल में। हम लोग cytology, cell the unit of life chapter में आगे प्रोसीड करेंगे। ऑलरेडी हम लोग पढ़ रहे थे प्रोकैरियोट यूकैरियोट के डिफरेंसेस के बारे में। तो जब हम प्रोकैरियोट यूकैरियोट के डिफरेंस लास्ट लेक्चर में पढ़ रहे थे, हम लोग ट्वेल्थ तक, ट्वेल्व डिफरेंसेस तक पहुंच चुके थे। ट्वेल्थ पे हमारा पॉइंट आ रहा था कि asexual reproduction is very common mode in prokaryote या प्रोकैरियोटिक सेल, यूजुअली एसेक्सुअली रिप्रोड्यूस करते हैं। और अगर सेक्सुअल रिप्रोडक्शन कहीं उन सेल्स में मिलता भी है या उन ऑर्गेनिज्म में मिलता भी है तो वो एक प्रिमिटिव तरीके का कॉन्जुगेशन होता है। ठीक है, ये बात हम लोगों ने की थी। उधर दूसरी साइड यूकैरियोट में सेक्सुअल is rather common, ये हमने डिफरेंस यहां तक ले लिए थे। बात चली थी कि डिफरेंस हम कम से कम 15 करेंगे। 15 ही नहीं, अगर कुछ और इंटरेस्टिंग पॉइंट ऑब्वियसली जरूरी हैं तो वो भी लिए ही जाएंगे। तो आगे हम और एक्सप्लोर कर रहे हैं उनको डिफरेंसेस के बारे में। तो आगे बढ़ते हैं, थर्टींथ डिफरेंस से मैं यहाँ से स्टार्ट ले रहा हूँ आज। तो डिफरेंस जो है, क्योंकि बात हुई थी प्रोकैरियोट में कॉन्जुगेशन, तो कॉन्जुगेशन क्या है? सेक्सुअल रिप्रोडक्शन, कॉन्जुगेशन जिसको हम बोल रहे थे। एक्चुअली प्रोकैरियोट के सेक्सुअल रिप्रोडक्शन में कोई गैमीट का फॉर्मेशन नहीं होता है। गैमीट आप सभी जानते हैं ना, स्पर्म्स हैं, एग हैं, मेल गैमीट फीमेल गैमीट जिन्हें आप बोलते हैं। तो प्रोकैरियोट में जब कॉन्जुगेशन होता है तो वो जस्ट एक पार्ट ऑफ जेनेटिक मटेरियल का ट्रांसफर होता है, वहां कोई गैमीट नहीं होता। तो डिफरेंस नंबर थर्टीन उसी रिप्रोडक्शन वाले पॉइंट से हम लोग लेके आगे बढ़ रहे हैं। गैमीट्स आर एब्सेंट, गैमीट्स नहीं होते। जबकि यूकैरियोट्स में, मैं अब यहाँ थोड़ा शॉर्ट में इसको लिख रहा हूँ, प्रोकैरियोट में गैमीट्स नहीं होते, यूकैरियोट में गैमीट्स फॉर्म्ड बनाए जाते हैं during sexual reproduction. Sexual reproduction में गैमीट बनाए जाते हैं। आगे के जो डिफरेंसेस की बात करते हैं, तो क्योंकि हम लोगों ने इस तरह से अरेंज करना है चीज़ों को कि वो सही से एकदम फ्लो में हमें याद आता रहे, तो आगे हम लोग बात कर रहे हैं तीन डिफरेंस जो एकदम आने जा रहे हैं, आपस में कनेक्टेड हैं बिल्कुल। एक स्ट्रक्चर होते हैं फ्लैजिला या छोटे स्ट्रक्चर उसी तरह के सीलिया, शायद ये नाम आपने कहीं सुने भी हैं। सीलिया आप लोग क्योंकि टिश्यू पढ़े हैं टेंथ में, नाइन्थ में, टिश्यू में आप पढ़ते हैं सीलिएटेड एपिथेलियम, तो सीलिया या फ्लैजिला कहीं ना कहीं आप लोगों ने सुन लिया होगा। तो जब हम बात करते हैं सीलिया की, युगलिना जैसा कोई ऑर्गन उसमें फ्लैजिला, पैरामीशियम जैसा कोई ऑर्गन उसमें ये सीलिया, ये यूकैरियोट्स हैं। तो यूकैरियोट के जो सीलिया और फ्लैजिला होते हैं ये बने होते हैं एक स्पेशल प्रोटीन ट्यूबुलिन के।
वो ट्यूबुलिन कुछ थ्रेड्स में, हॉलो ट्यूब्स में, माइक्रोट्यूबुल में होता है, तो वो ट्यूबुलिन के बने होते हैं। जबकि दूसरी तरफ अगर किसी बैक्टीरिया में यानी किसी प्रोकैरियोट में अगर कोई फ्लैजिला है तो वो फ्लैजिला एक अलग केमिकल के फ्लैजिलिन के बने हुए होते हैं। तो एक तो केमिकल कंपोनेंट अलग अलग है दोनों का, फ्लैजिलिन का इन प्रोकैरियोट और यूकैरियोट में ट्यूबुलिन। इसके अलावा वो जो ट्यूबुलिन का अरेंजमेंट है यूकैरियोट में, उसको हम अभी डिटेल नहीं कर रहे हैं, वो एक स्पेशल नाइन प्लस टू अरेंजमेंट होता है। तो यूकैरियोट के जो फ्लैजिला हैं या सीलिया हैं वो नाइन प्लस टू अरेंजमेंट रखते हैं माइक्रोट्यूबुल ट्यूबुलिन का, जबकि प्रोकैरियोट में जो फ्लैजिलिन का फ्लैजिला है वो केवल फ्लैजिलिन मॉलिक्यूल के हेलिकली अरेंज्ड होने से ही बन जाता है, उसमें कोई नाइन प्लस टू अरेंजमेंट नहीं होता। तो डिफरेंस फ्लैजिलिन ट्यूबुलिन वाला nine plus two, no nine plus two वाला फोर्टीन फिफ्टीन, ठीक है, ये हमारे डिफरेंस हुए। सिक्सटींथ उसी का क्योंकि कंटिन्यूएशन है वो एक और बोल दे रहा हूं मैं, प्रोकैरियोट में एक्सेप्ट माइकोप्लाज्मा हमने लिखा था कि वॉल होता है, तो जब वॉल होता है तो प्रोकैरियोट के फ्लैजिला उसको पियर्स करते हुए निकलते हैं, ठीक है, उनके ऊपर कोई मेम्ब्रेन की कवरिंग नहीं होती। जबकि यूकैरियोट में खासतौर पे एनिमल्स में, प्लांट में अगर फ्लैजिला मिलते हैं तो जनरली वो गैमीट वाली साइड जो कि वॉललेस होते हैं, तो यूकैरियोट के जो फ्लैजिला होते हैं जब वो बाहर आ रहे होते हैं सेल से तो उनके ऊपर एक मेम्ब्रेन की कवरिंग भी हो जाती है। यूकैरियोट के फ्लैजिला मेम्ब्रेन बाउंड या मेम्ब्रेन से कवर्ड होते हैं, प्रोकैरियोट के नहीं होते। तो फ्लैजिला के ही तीन डिफरेंस हमें मिलते हैं, एक बार नोट करेंगे उनको। तो फ्लैजिला की बात चल रही थी, flagella made of flagellin, of course if present, जरूरी नहीं है कि हमेशा फ्लैजिला हो, लेकिन अगर हैं तो फ्लैजिलिन के होंगे। तो flagella made of flagellin protein, तो ये फ्लैजिलिन प्रोटीन से बने होते हैं। और यहां पे मैं सिर्फ इतना लिख रहा हूं कि made of tubulin, flagella already आप समझ चुके हैं, मेड ऑफ ट्यूबुलिन। और अगला डिफरेंस हम लोगों ने बोला कि स्पेशल अरेंजमेंट नहीं होता, no nine plus two but helically arranged, बल्कि वो जो फ्लैजिलिन है वो हेलिकली अरेंज होता चला जाता है। तो कोई नाइन प्लस टू अरेंजमेंट नहीं होता। ये नाइन प्लस टू में परेशान नहीं होना है आप लोगों को, आगे जब हम सीलिया फ्लैजिला पढ़ेंगे यूकैरियोटिक सेल में डिटेलिंग हो जाएगा। तो यह नाइन प्लस टू नहीं होता है, यहाँ पे लिख रहे हैं nine plus two arrangement, nine plus two arrangement मिलता है। और फिर सिक्सटींथ पॉइंट आपसे कहा गया, क्या कहा गया कि प्रोकैरियोट के फ्लैजिला मेम्ब्रेन से कवर्ड नहीं होते, वो उसको पियर्स करके वॉल को तब बाहर इमर्ज होते हैं, जबकि यूकैरियोट के फ्लैजिला वहां अक्सर वॉल नहीं होता और मेम्ब्रेन उनके ऊपर एक कवरिंग कर लेता है।
तो प्रोकैरियोट के फ्लैजिला यहाँ लिख रहे हैं not covered by membrane, membrane से कवर्ड नहीं होते, और इसमें आ रहा है कवर्ड बाय मेम्ब्रेन, मेम्ब्रेन से कवर्ड होते हैं। तो जब हम लोगों ने ये टॉपिक का स्टार्ट लिया था प्रोकैरियोट यूकैरियोट, तो कहा गया आपसे कि एज मच एज 15 डिफरेंस हम लिखेंगे, ऑलरेडी 16 हो भी चुके हैं, तो काफ़ी डिफरेंस हम लोग कवर कर चुके हैं। फिर भी एक और चीज़ मैं आगे शेयर कर रहा हूँ आपसे, टेंथ के बाद जो स्टूडेंट इलेवेंथ में अभी आए हैं, फ्रीक्वेंटली कुछ टर्म्स अब आपके सामने आएंगी सेल पढ़ते हुए और अदर डिफरेंट चैप्टर्स को पढ़ते हुए। टर्म है माइटोसिस, मियोसिस। कुछ स्टूडेंट ऐसे भी होते हैं जो पहले से ही इसको प्रिपेयर करके आए हैं, कहीं उन्होंने उसको डिटेलिंग में पहले ही पढ़ लिया था, उनको शायद लगे क्वाइट सिंपल। तो एक बार फिर से हमारा फर्ज बनता है कि हम सभी को एक प्रॉपर वे में बताएं कि माइटोसिस और मियोसिस क्या है। माइटोसिस को हम कहते हैं equational division. Equational division, chromosome, ये सब नाम सुने हुए हैं आपके। तो किसी सेल के न्यूक्लियस में जो क्रोमोसोम नंबर है, एक्चुअली क्रोमोसोम तो नहीं होता, क्रोमेटिन होता है, बट फिर भी क्रोमोसोम नंबर मैंने यहाँ पे वर्ड यूज किया। तो किसी सेल के न्यूक्लियस में जो क्रोमोसोम नंबर है, अगर वो सेल डिवाइड करता है और जो अपकमिंग सेल है, जो सेल आएगा, उसमें भी क्रोमोसोम नंबर वही सेम बना रहता है, तो this kind of division is called equational. और इसी इक्वेशनल यानी इक्वल इक्वल डिवीजन, समझ रहे होंगे ऐसा कैसे होगा कि मटेरियल उतना ही बना रहेगा। तो जो जेनेटिक मटेरियल होता है उसकी डबलिंग होती है और फिर हाफ कर देते हैं, तो डबल करके हाफ करना मतलब सेम अमाउंट, तो वो है माइटोसिस या इक्वेशनल डिवीजन। तो इक्वेशनल डिवीजन को हम लोग माइटोसिस कहते हैं। इसके कॉन्ट्रास्ट में एक दूसरे टाइप का डिवीजन और होता है जिसमें कि क्रोमोसोम का नंबर अपकमिंग सेल में सेम ना रह के, पेरेंट सेल के सेम ना रह के उसको बल्कि हाफ रिड्यूस कर दिया जाता है, उसको हम कहते हैं रिडक्शन डिवीजन। और उस रिडक्शन डिवीजन को ही साइंस में क्या बोला गया है, मियोसिस। तो इस तरह से माइटोसिस और मियोसिस दो तरह के डिवीजन होते हैं। क्योंकि आगे इसी यूनिट में हम लोगों के चैप्टर है सेल साइकिल, आप पढ़ेंगे उसके बारे में माइटोसिस मियोसिस कैसे होता है, तो वहां एक स्ट्रक्चर आता है स्पिंडल फॉर्मेशन। स्पिंडल स्पिंडल बनता है तब माइटोसिस मियोसिस होता है। उस स्पिंडल में क्रोमोसोम होते हैं पहले मिड लाइन में, फिर उन्हें खींचा जाता है। खींचते कौन है? स्पिंडल को बनाने वाले थ्रेड्स। मैं यहां थोड़ा सा ड्रॉ करके दिखाता हूं आपको कि एक स्पिंडल शेप का स्ट्रक्चर होता है। क्रोमोसोम डिवीजन के टाइम पे शुरू में यहां कहीं मिड में प्रेजेंट होते हैं और ये थ्रेड्स उनको खींचते हैं। ये थ्रेड्स ट्यूबुलिन के ही बने होते हैं। मैं फिर रिपीट कर रहा हूं, वही ट्यूबुलिन जैसे अभी हम सुन रहे थे सीलिया फ्लैजिला यूकैरियोट में ट्यूबुलिन से बने होते हैं, तो ये भी ट्यूबुलिन से बने होते हैं, माइक्रोट्यूबुल से बने होते हैं।
और ये चीज तो हमने सुना ना कि प्रोकैरियोट में मिसिंग है, और अगर ये प्रोकैरियोट में मिसिंग है इट मींस क्या हुआ कि प्रोकैरियोटिक सेल में माइटोसिस मियोसिस नहीं हो सकते, या हम इसे इस वे में कहें कि प्रोकैरियोटिक सेल में स्पिंडल फॉर्मेशन नहीं होता। तो डिफरेंसेस में डिफरेंस अकेडमिकली आपको जितना अभी फिलहाल अगर एकदम से कहीं लिखने को आते हैं तो वो ऑलरेडी हो चुके हैं। फिर भी एक और अभी मैंने बात आपके सामने रखी है जिसको मैं अब यहाँ ऐड कर दे रहा हूँ, माइटोसिस मियोसिस नहीं होते। माइटोसिस मियोसिस या सिंपली मैं ये भी कह सकता हूँ स्पिंडल फॉर्मेशन, ठीक है, ये सब इनमें नहीं मिलता है, जबकि यहाँ पे फाउंड मिलते हैं, can be found. Can be क्यों लिखा है? क्योंकि कभी-कभी डिवीजन के और सिंपल मेथड भी होते हैं, जस्ट लाइक खिंचकर दो में टूट जाना, न्यूक्लियस का भी कुछ पार्ट चला जाना, लाइक बाइनरी फिशन। तो इस तरह से मेजर डिफरेंसेस जो हमारे होते हैं प्रोकैरियोट यूकैरियोट में वो अब कवर अप हो चुके हैं। इस बीच कुछ और स्ट्रक्चर्स के जो नाम आए हैं जो मैंने आपसे कहा बाद में डिटेलिंग होगी, तो उसके लिए आप लोग अभी वेट करेंगे कि वो टॉपिक्स हमारे आए। तो मोस्ट ऑफ डिफरेंसेस को हमने कवर अप कर लिया है जो हमें अकेडमिकली मैंने अभी आपसे कहा कि इंपॉर्टेंट है। आगे अभी प्लांट सेल और एनिमल सेल ये जो टाइप हो रहे थे, इनके जो डिफरेंस की हम बात कर रहे थे उसको अभी स्टार्ट नहीं करेंगे, उसको हम नेक्स्ट लेक्चर में लेंगे। अभी हम क्या पढ़ेंगे, एक्चुअली पूरा इस चैप्टर को जब आप एक्सप्लोर करते हैं तो आप पाते हैं ज़्यादा से ज़्यादा डिस्क्रिप्शन आपको क्या मिलता है, endoplasmic reticulum, Golgi body, ribosome, cilia, flagella, eukaryote वाला सेक्शन, सेंट्रोसोम, न्यूक्लियस के पास एक स्टार शेप स्ट्रक्चर, या न्यूक्लियस के बारे में, क्रोमोसोम के बारे में, यानी चैप्टर का मैक्सिमम हिस्सा एनसीईआरटी में कवरेज किसको मिला है, यूकैरियोटिक सेल को। लेकिन प्रोकैरियोटिक सेल के बारे में क्या केवल बस इतना ही था? क्या केवल हम प्रोकैरियोट और यूकैरियोट के डिफरेंसेस जो हमने अभी पढ़े, क्या उससे प्रोकैरियोटिक सेल कंप्लीट हो जाता है? एनसीईआरटी बेस पे क्या कवर हो जाता है? नहीं। तो एनसीईआरटी में an overview of prokaryotic cell या यूकैरियोटिक सेल, इस तरह के कुछ टाइटल दिए गए हैं। तो प्रोकैरियोटिक सेल के बारे में कुछ और इंफॉर्मेशन भी हम आगे पढ़ेंगे, उसके बाद हम प्लांट सेल और एनिमल सेल के बारे में बात करेंगे। यूकैरियोटिक सेल के तो ऑर्डिनरी डिटेलिंग में अलग-अलग चलते ही रहेंगे। तो हम प्रोकैरियोट सेल के बारे में और कुछ बातें आगे बढ़ाते हैं। अभी तक शायद आप लोग ये लर्न कर चुके होंगे कि तीन मेन कैटेगरी बताई गई हैं प्रोकैरियोट्स की, बैक्टीरिया, ब्लू ग्रीन एल्गी और माइकोप्लाज्मा। ये जो ब्लू ग्रीन एल्गी हैं इन्हें अब साइनोबैक्टीरिया नाम से भी जानते हैं, क्योंकि एक लाइन एनसीईआरटी में हमें मिलती है, bacteria are the sole member of kingdom Monera. जब आप लोग किंगडम मोनेरा पढ़ेंगे, ये लाइन एनसीईआरटी में है, bacteria are the sole member of kingdom Monera. अब बताए तो गए आपको तीन तरह के, और एनसीईआरटी कह रहा है कि सोल मेंबर, अकेले मेंबर है ये किंगडम मोनेरा के। ऐसा क्यों? क्योंकि अगर माइकोप्लाज्मा को, जो कि स्मॉलेस्ट लिविंग क्रिएचर हैं, उनको एक साइड हम रख दें तो उन्होंने इन ब्लू ग्रीन एल्गी को भी, जो कि प्रोकैरियोट हैं, बाकी एल्गी तो यूकैरियोट हैं, लेकिन ब्लू ग्रीन एल्गी ही सिर्फ सिंप्लीफाइड प्रोकैरियोटिक नेचर के, तो उन्होंने साइनोबैक्टीरिया नाम से एक तरीके से इनको भी बैक्टीरिया में ही एसोसिएट कर लिया। तो इसलिए वो लाइन शायद अरेंज हुआ है, bacteria are the sole member of kingdom Monera. तो प्रोकैरियोटिक सेल में और क्या जानने की हमें जरूरत है, या कौन सी ऐसी बातें हैं जो एनसीईआरटी में बताई गई हैं। प्रोकैरियोटिक सेल में बैक्टीरिया सेल की अगर हम बात करते हैं तो एक वर्ड आया है सेल एनवेलप। Cell envelope, तो वैसे तो एनवेलप किसको बोलते हैं आप, एक आउटर कवरिंग को एनवेलप बोलते हैं, लेकिन कई तरीके से चीजों को एक्सप्लेन किया जा सकता है, अपने अपने व्यू पॉइंट होते हैं। प्रोकैरियोटिक सेल पे थ्री लेयर एनवेलप होता है, हम ऐसा भी कह सकते हैं थ्री लेयर एनवेलप, यानी तीन लेयर अलग अलग तरह के जो उसको कवरेज करते हैं या उसको मतलब चारों तरफ से उसके अराउंड पैकिंग करते हैं उसकी। तो सेल एनवेलप में यहां पे नाम आता है कि लगभग सभी बैक्टीरिया के चारों तरफ एक तो हम लोगों को मिलता है या तो एस लेयर या कैप्सूल। बिल्कुल आउटरमोस्ट लेवल पे हर एक बैक्टीरिया में या प्रोकैरियोट में एक कहा गया कि एस लेयर या capsule. S layer, what is mean by S? यहां एस का मतलब है स्लाइमी लेयर। स्लाइमी मतलब एक लेसदार, एक कुछ जिलेटिनस टाइप का कुछ मटेरियल। तो ऐसी एक लेयर मिलती है प्रोकैरियोट या बैक्टीरिया सेल के चारों तरफ, खासतौर पे तब जब वो फेवरेबल कंडीशन में होते हैं। फेवरेबल कंडीशन आप सभी जानते हैं, मतलब जो उनके लिए लाइकिंग सॉर्ट ऑफ कंडीशन है, उस तरह की कंडीशन में। अगर कंडीशन एडवर्स की तरफ होती है तो वहां फिर स्लाइमी लेयर नहीं होता, फिर बैक्टीरिया अपने को सेफगार्ड करने के लिए एक टफ कैप्सूल बना लेते हैं अपने चारों तरफ। तो या तो चारों तरफ मिलेगा एस लेयर या कैप्सूल। तो एस लेयर और कैप्सूल, स्लाइम लेयर और कैप्सूल, ये एक बताया गया। उसके बाद कहा गया कि सेल वॉल, बैक्टीरिया का cell wall, cell wall is made up of, bacterial cell wall is made up of murein. तो ये एक नया नाम अब आपको मिला है, एक नए केमिकल का नाम मिला है, क्योंकि टेंथ के बाद मोस्टली जो हम याद करके आते हैं क्या, cell wall is made up of cellulose in plant. तो यहाँ बैक्टीरिया का सेल वॉल किसका बना होता है, म्यूरिन नाम के केमिकल का बना होता है। और इसको हम, आप साइड बुक्स देखें, एक और नाम से भी जानते हैं, पेप्टिडोग्लाइकन। तो इसको हम पेप्टिडोग्लाइकन नाम से भी जानते हैं। तो म्यूरिन या पेप्टिडोग्लाइकन का बना हुआ सेल वॉल होता है। और उसके बाद बारी आती है सेल मेम्ब्रेन की। तो इस तरह से तीन लेयर का एक एनवेलप हम कह सकते हैं। एस लेयर या कैप्सूल हुआ बाहर, उसके बाद हुआ सेल वॉल और उसके बाद हुआ ये सेल मेम्ब्रेन वाला पार्ट। जहां तक सेल मेम्ब्रेन की बात है, प्रोकैरियोट हो या यूकैरियोट, प्लांट हो या animal, cell membrane is more or less same. Cell membrane लगभग लगभग वैसा ही होता है। वॉल में और बाकी चीजों में डिफरेंसेस हमें लगातार मिलते हैं। तो वॉल का केमिकल यहां बताया गया। इसी सेक्शन में प्रोकैरियोटिक के बारे में इंफॉर्मेशन देते हुए एनसीईआरटी ने एक टाइटल दिया है या एक हेडिंग बताया हमें, ग्राम स्टेनिंग। रॉबर्ट ग्राम नाम के साइंटिस्ट थे <coughs> जिन्होंने जो various different types of bacteria हैं उनके स्टेनिंग का एक तरीका निकाला। उसी तरीके को, उसी स्टेनिंग के तरीके को हम लोग क्या बोलते हैं, ग्राम स्टेनिंग। ऑलरेडी आप कुछ बुक्स में ऐसे फिगर देख के आए हैं कि राउंडेड बैक्टीरिया, कोकाई शायद सुना होगा, rod shape bacteria, bacillus, bacilli, तो कई तरह के बैक्टीरिया होते हैं। सभी बैक्टीरिया को रॉबर्ट ग्राम ने जो स्टेनिंग का एक तरीका निकाला, ग्राम स्टेनिंग मैं यहाँ पे लिख रहा हूं, तो क्रिस्टल वायलेट और आयोडीन से बैक्टीरिया को स्टेन करते हैं। All the various types of bacteria उन्हें क्रिस्टल वायलेट और आयोडीन से स्टेन करते हैं। सभी बैक्टीरिया कलर्ड हो जाते हैं, सभी बैक्टीरिया स्टेन्ड हो जाते हैं। उसके बाद उन्हें रिंस किया गया, वॉश किया गया, पहले डिस्टिल वाटर और देयर आफ्टर एसिड अल्कोहल से। तो पहले उनको किया गया स्टेनिंग और उसके बाद किया गया रिंजिंग, मतलब वॉश किया गया। रिंजिंग में बताया आपको डिस्टिल वाटर और फिर एसिड अल्कोहल से वॉश किया गया। तो कुछ बैक्टीरिया अपना कलर लूज कर देते हैं या फेड हो जाते हैं और उनको हम कहेंगे ग्राम निगेटिव। जो बैक्टीरिया कलर को रिटेन करते हैं उनको हम कहते हैं ग्राम पॉजिटिव। तो rinsing with distil water and acid alcohol, some loss the colour and some retain, some other retain. तो जो रिटेन करते हैं, जिन पे वो कलर लगा होता है, बना रहता है, उनको हम लोगों ने नाम दिया है ग्राम पॉजिटिव और ग्राम निगेटिव।
इस ग्राम पॉजिटिव और निगेटिव का आगे बड़ा इंपॉर्टेंस होने जा रहा है, क्योंकि ये वॉल पे डिपेंड करता है। जितना थिक म्यूरिन होगा, जितना डीप तक वो कलरेशन चला गया होगा, वो बाहर नहीं आ पाया, तो उसके हिसाब से नाम आया ना ग्राम पॉजिटिव। और अगर म्यूरिन कंटेंट कम था, उसने कम स्टेन लिया, फिर वॉश किया तो रिमूव भी इजीली हो गया वो, उसको हमने कहा ग्राम निगेटिव। तो वॉल पे आके ये बात आई। वॉल तो इस तरह से पॉजिटिव और निगेटिव जो बैक्टीरिया हैं उनमें काफ़ी डिफरेंसेस आगे होने वाले हैं। तो ग्राम निगेटिव पॉजिटिव एक इंपॉर्टेंट एक ग्रुपिंग का तरीका है बैक्टीरिया का। और प्रोकैरियोटिक सेल में कौन से स्ट्रक्चर होते हैं? Bacteria are almost everywhere, they are called omnipresent in a cell, in a sense. तो एक तरीके से वो सब जगह है। एक और वर्ड बुक में आपको मिलता है, हालांकि वो फंजाई में दिया है बट वो बैक्टीरिया के रिगार्डिंग भी सही है। बैक्टीरिया आर कॉस्मोपॉलिटन, ये वर्ड मिलता है। तो कॉस्मोपॉलिटन मतलब जो सभी जगह हमें मिलते हैं, एयर, वाटर, सॉइल, सभी जगह हमें वो मिलते हैं। तो इस तरह के बैक्टीरिया हैं। बैक्टीरिया रूफ टॉप पे, ग्लेज्ड सरफेस पे, even on this board में भी present, but how they are stuck to this glazed surface. तो फिर एक नाम हमें मिलता है फिम्ब्री। तो बैक्टीरिया में एक स्ट्रक्चर बताए गए, मैं अब ऊपर का कुछ पार्ट ये इरेज कर दे रहा हूं। तो बैक्टीरिया में स्ट्रक्चर बताए गए फिम्ब्री। तो सेल से निकले हुए कुछ आउटग्रोथ्स हैं। ये जो आउटग्रोथ्स हैं जिनकी मदद से वो बैक्टीरिया सरफेस पे अटैच हो सकता है, उसको बोलते हैं फिम्ब्री। तो प्रोकैरियोटिक सेल में एक ये हमें फिम्ब्री स्ट्रक्चर मिलते हैं। एक को बोलेंगे फिम्ब्रिया, और ये मल्टीपल हमें इस तरह के ट्यूबुलर इलोंगेशंस दिख रहे हैं बल्ज करते हुए बाहर, इनको हम बोलते हैं fimbriae. So fimbriae are meant for attachment. Fimbriae का काम होता है attachment, but attachment to the surface, surface से अटैच होने में। इस बात को जानबूझकर यहां स्ट्रेस किया गया है, क्योंकि अभी मैं एक और स्ट्रक्चर आपको बताने वाला हूं कि अगर बैक्टीरिया कॉन्जुगेशन करता है, डिफरेंसेस में पढ़ा ना हम लोगों ने, अगर बैक्टीरिया सेक्सुअल रिप्रोडक्शन कॉन्जुगेशन करता है तो वो दूसरे बैक्टीरिया के कांटेक्ट में कैसे आता है। फिर एक ट्यूब लाइक स्ट्रक्चर का नाम हम पढ़ते हैं और वहां बुक कहती है पिलाई। एक को बोलते हैं पिलस और प्लूरल होता है पिलाई। तो अगर बैक्टीरिया, मैं फिम्ब्री को इरेज कर रहा हूं, अगर बैक्टीरिया सेक्सुअल रिप्रोडक्शन परफॉर्म कर रहे हैं तो कोई दो बैक्टीरिया जब आपस में कांटेक्ट एस्टेब्लिश कर रहे होते हैं तो एक बैक्टीरिया सेल से आउटग्रोथ निकलता है, वो ट्यूबुलर स्ट्रक्चर जो उससे अराइज होता है, this is called pilus and the plural is pili. ये क्वेश्चन कॉम्पिटिटिवली भी काफी इंपॉर्टेंट है, वन मार्क क्वेश्चन के तौर पे आप अकेडमिक में भी इसको ऑफकोर्स टेस्ट में, यूनिट टेस्ट वगैरह में देख सकते हैं। पिलाई आर मींट फॉर, फिलहाल मैं ब्लैंक स्पेस छोड़ रहा हूं आगे, पिलाई आर मींट फॉर, तो क्या बताया गया? Pili are meant for sexual contact. और पहले क्या कहा गया था? या sexual attachment to other bacterium. और पहले क्या बताया गया था? अटैचमेंट टू बेस और सबस्ट्रेटम, उसके लिए क्या थे? फिम्ब्री। सेक्सुअल अटैचमेंट या कॉन्टैक्ट के लिए क्या है? पिलाई। तो अलग अलग तरह के स्ट्रक्चर ये बैक्टीरिया में मिलते हैं। तो थोड़ा थोड़ा आइडिया अभी हमने बैक्टीरिया के स्टेनिंग का, बैक्टीरिया में फिम्ब्री, पिलाई का, इस तरह के स्ट्रक्चर का लिया। एक और बात हमने कहा था कि बैक्टीरिया के अंदर मेम्ब्रेनस ऑर्गेनेली नहीं होते, लेकिन फिर भी कुछ बैक्टीरिया में हमें मेम्ब्रेनस स्ट्रक्चर मिलते ही हैं। उनके बारे में थोड़ा सा और बात करेंगे। मेम्ब्रेनस स्ट्रक्चर जिन्हें एनसीईआरटी में उसी सेक्शन में जहां ये सारे टॉपिक हैं एक नाम दिया है फोटोसिंथेटिक लैमेला या क्रोमैटोफोर। तो ये आपको समझना है। एक्चुअली स्टूडेंट्स जो बैक्टीरिया हैं ये बहुत ज़्यादा डाइवर्सिफाइड हैं। न्यूट्रिशन की मैक्सिमम डाइवर्सिटी अगर कहीं मिलती है तो वो बैक्टीरिया में मिलती है। सुना है ना आपने कि ये फोटोसिंथेटिक ऑटोट्रॉफिक बैक्टीरिया भी होते हैं, कीमो ऑटोट्रॉफिक बैक्टीरिया भी होते हैं। तो ऑफ कोर्स क्योंकि हम लोग साइंस स्टूडेंट्स हैं सभी, तो क्या दिमाग में आना चाहिए, अगर इनमें प्लास्टिड नहीं है, क्लोरोप्लास्ट नहीं है, तो ये फोटोसिंथेसिस कैसे कर पा रहे होंगे? तो वही हमें आंसर मिलेगा ये फोटोसिंथेटिक लैमेला के बारे में। तो आगे के स्ट्रक्चर्स की बात करते हैं। वो बैक्टीरिया जो फोटो ऑटोट्रॉफिक हैं, मैं रिपीट कर रहा हूं, जो बैक्टीरिया फोटो ऑटोट्रॉफिक हैं उनके अंदर हमें ये सेल वॉल, फिर ये सेल मेम्ब्रेन बनाया मैंने, सेल वॉल सेल मेम्ब्रेन, तो उनके अंदर हमें कुछ मेम्ब्रेनस फ्लैट स्ट्रक्चर मिलते हैं और इन्हीं फ्लैट स्ट्रक्चर्स में, मेम्ब्रेनस स्ट्रक्चर में प्रेजेंट होते हैं पिगमेंट्स। पिगमेंट्स फोटोसिंथेसिस के लिए जो पिगमेंट्स चाहिए वो क्लोरोफिल जैसे, एक्चुअली यहाँ क्लोरोफिल नहीं बैक्टीरियो क्लोरोफिल बोलते हैं, तो वो पिगमेंट्स यहाँ मिलते हैं। इन्हीं फ्लैट स्ट्रक्चर्स का नाम, इन्हें हम साइंस में लैमिला कहते हैं, प्लूरल हो गया लैमिली, काफी सारे हैं तो हम बोलेंगे लैमिली, और क्योंकि फोटोसिंथेसिस से कंसर्न हैं, रिलेटेड हैं, तो क्या बोलेंगे, फोटोसिंथेटिक लैमिली। तो ये फोटोसिंथेटिक लैमिली हैं। इन्हीं के अंदर क्योंकि बताया गया कलर है, कलर को कहा गया या पिगमेंट को कहा गया क्रोमा, क्रोमा फॉर कलर, आप लोग पढ़ के आए हैं क्रोमेटोग्राफी, तो कलर डाई, ठीक है, पिगमेंट ऐसे। तो सेम वे इनको क्योंकि कलर बियरिंग स्ट्रक्चर है, नाम दिया गया है एक और क्रोमैटोफोर। फोर वर्ड आता है या सफिक्स हम लेते हैं बियरिंग के लिए, बियर करने वाले स्ट्रक्चर, तो क्रोमैटोफोर भी इन स्ट्रक्चर्स को बोलते हैं। तो दो और चीजें जिनके बारे में अभी इस प्रोकैरियोटिक सेल के रेफरेंस में हमें थोड़ा सा आइडिया लेना है, तो उसको और मैं आपको बताता हूं। एक और टर्म मिला है उसी सेक्शन में जहां ये सारी चीजें चल रही थी, मीजोसोम। तो बैक्टीरिया में एक और स्ट्रक्चर, एक हमें मीजोसोम के बारे में थोड़ा सा इंफॉर्मेशन अभी लेना है।
और इसके अलावा जो आपसे एक इंपॉर्टेंट टॉपिक डिस्कस हुआ था इंक्लूजन बॉडी का, तो उसके बारे में जस्ट कुछ मैं पॉइंट्स आपको बताऊंगा और उसके बाद फिर हम इसको लेक्चर को यहीं पे ओवर करने वाले हैं। तो अभी है मीजोसोम की हम लोग बात कर रहे थे। बैक्टीरिया में ये सेल वॉल, सेल मेम्ब्रेन जो मैंने ब्रोकन लाइन के साथ यहाँ रिप्रेजेंट किया, सेल मेम्ब्रेन के अभी तक आप लोग सुन रहे थे ना कुछ बाहर निकलने वाले सेल से स्ट्रक्चर, पिलाई, फिम्ब्री। अब हम बात कर रहे हैं मेम्ब्रेन के इनफोल्डिंग, अंदर की तरफ बनने वाले स्ट्रक्चर। तो मेम्ब्रेन जो है ये अंदर की तरफ फोल्डेड होके कई बार ये ऐसा कुछ स्ट्रक्चर बना लेती है। फोल्डिंग का कोई शेप कंपलसरीली ऐसा हो स्प्रिंग लाइक, ऐसा कुछ जरूरी नहीं है। It could be simply like this, it could be like a rounded vesicle, तो किसी भी शेप में हो सकता है। ज़्यादातर बुक उसको इस तरह से एक टॉर्टुअस स्ट्रक्चर ऐसा रिप्रेजेंट करते हैं या कॉन्वोल्यूटेड स्ट्रक्चर में रिप्रेजेंट करते हैं। This is called mesosome, तो इसको मीजोसोम कहा गया है। मैं फिर से रिपीट कर रहा हूं, जो मेम्ब्रेन है, सेल मेम्ब्रेन है, उसके जो इनफोल्डिंग है, एक और नाम हम लेते हैं इन्वेजिनेशंस हैं, उनको क्या बोलते हैं, मीजोसोम बोलते हैं। जब हम लोग डिफरेंसेस पढ़ रहे थे प्रोकैरियोट यूकैरियोट के, आपको एक आइडिया मिलेगा यहाँ पे कि कभी भी साइंस में कोई एंड नहीं होता है, चीज़ें इतनी सारी होती हैं और टाइम टू टाइम डिटेल होती चली जाती हैं। तो एक डिफरेंस और अभी आपके सामने आ रहा है। बैक्टीरिया एरोबिक भी होते हैं, एनारोबिक भी होते हैं। अगर एरोबिक बैक्टीरिया होते हैं तो उनमें वो क्रेब साइकिल जैसे इवेंट जो आप पढ़ के आए हैं टेंथ में कि माइटोकॉन्ड्रिया में होते थे, कहाँ होंगे? क्योंकि मेम्ब्रेनस ऑर्गेनेली तो बैक्टीरिया में नहीं होते। तो ये एक और डिफरेंस हमें मिलता है कि अगर कोई प्रोकैरियोट एरोबिक है तो वो इवेंट्स जो माइटोकॉन्ड्रिया में होने थे वो कहाँ होंगे? वो इवेंट्स होते हैं सेल मेम्ब्रेन में। बैक्टीरिया की सेल मेम्ब्रेन के अंदर ही रेस्पिरेटरी एंजाइम्स मिलते हैं और मेम्ब्रेन की ही इनफोल्डिंग है मीजोसोम। तो अगर ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन में रखता हूं कि where does the enzymes of aerobic respiration are found in bacteria और उसमें सेल मेम्ब्रेन ऑप्शन ना हो, तो हम मीजोसोम भी तो आंसर करेंगे, क्योंकि मीजोसोम मेम्ब्रेन की ही इनफोल्डिंग है। तो मीजोसोम का रोल अब आपको थोड़ा आइडिया लगा होगा। मीजोसोम रेस्पिरेटरी एंजाइम क्योंकि रख सकते हैं तो वो एरोबिक रेस्पिरेशन में भी रोल प्ले करते हैं। इन्हीं मीजोसोम का रोल डीएनए के जेनेटिक मटेरियल के रेप्लिकेशन में भी होता है या सेल डिवीजन में भी रो, हेल्पिंग रोल प्ले करते हैं मीजोसोम। तो मीजोसोम एक स्ट्रक्चर और हुए। और लास्टली हम फिलहाल इसमें बात करेंगे इंक्लूजन बॉडी के बारे में। तो इंक्लूजन बॉडी में एक तो कहा गया क्योंकि सारे एक्टिविटी इसी साइटोप्लाज्म में चल रहे हैं तो यहाँ बन जाते हैं कई बार गैस के बबल, जिसे हम गैस वैक्यूल कह सकते हैं।
यहीं कहीं हमें पड़े हुए मिलते हैं रिजर्व फूड, तो वो रिजर्व फूड भी साइटोप्लाज्म में ही इंक्लूड हो गए हैं। तो रिजर्व फूड भी इंक्लूजन बॉडी के फॉर्म में मिलते हैं। कुछ नाम आए हैं बुक में रिजर्व फूड में, जैसे बैक्टीरिया के बाद हम बात कर रहे हैं ब्लू ग्रीन एल्गी, वो भी प्रोकैरियोट है, साइनोबैक्टीरिया नाम उनके लिए कहा गया। तो ब्लू ग्रीन एल्गी में जो रिजर्व फूड होता है उसको एक नाम दिया है अल्फा ग्रेन्यूल, अल्फा ग्रेन्यूल। तो इंक्लूजन बॉडी में अगर आपको नाम ये मिलता है अल्फा ग्रेन्यूल तो बिल्कुल परेशान नहीं होना है, रिजर्व फूड का नाम है। ब्लू ग्रीन एल्गी का जो स्टार्च है, जो कहलाता है साइंस में मिक्सोफाइसियन स्टार्च या साइनोफाइसियन स्टार्च, परेशान नहीं होना है, प्रॉब्लमेटिक लगे तो ये वर्ड छोड़ देना है। तो उसी को हम क्या बोल रहे हैं, अल्फा ग्रेन्यूल। जो ब्लू ग्रीन एल्गी का मिक्सोफाइसियन या साइनोफाइसियन स्टार्च है उसको अल्फा ग्रेन्यूल बोल रहे हैं। तो ये रिजर्व फूड जो है ये इंक्लूजन बॉडी है। कोई गैस लिबरेट हुआ वहां पे, वो बबल बन गया साइटोप्लाज्म में, वो गैस वैक्यूल एक इंक्लूजन बॉडी है। गैस वैक्यूल के चारों तरफ, क्योंकि वो सिंपली एक बबल है तो कोई एनवेलप या मेम्ब्रेन वहां भी नहीं होता, इसीलिए गैस वैक्यूल को हम स्यूडो वैक्यूल भी कहते हैं, क्योंकि बाकी के जो वैक्यूल आप पढ़ते हैं जैसे प्लांट सेल में मिलने वाला sap vacuole, they have a membranous covering, but here is no membranous covering. तो gas vacuole in a sense are also called pseudo vacuole. ये एक्स्ट्रा नेम लिया है मैंने इसका, स्यूडो वैक्यूल, ये एनसीईआरटी में प्रोवाइडेड नहीं है। और इंक्लूजन बॉडी में क्या हो सकते हैं, जैसे मैंने कहा कुछ बैक्टीरिया में मैग्नेटिक पार्टिकल्स भी मिलते हैं और कुछ बैक्टीरिया के अंदर फॉस्फेट पार्टिकल्स वगैरह बड़ी मात्रा में मिलते हैं, जिन्हें पॉलीफॉस्फेट ग्रेन्स, पॉलीफॉस्फेट ग्रेन्स, इन्हें हम वॉल्यूटिन ग्रेन्यूल भी बोलते हैं, वॉल्यूटिन ग्रेन्यूल। तो कई तरह की ये सब चीज़ें इंक्लूजन बॉडी में आती हैं। तो जहां तक मुझे अभी रिकॉल हो रहा है, इनकेस अगर कोई टर्म छूटा है तो हम उसको नेक्स्ट लेक्चर में लेंगे और फिर आगे बढ़ेंगे हम प्लांट सेल एनिमल सेल की तरफ, प्लांट सेल और एनिमल सेल उनके डिफ्रेंशिएशन की तरफ। फिलहाल इस लेक्चर को यहाँ पे ओवर करेंगे और अगर आपको ये सब चीज़ें क्लियर हो गई होंगी, अगर कोई डाउट्स हैं तो कमेंट सेक्शन में मोस्ट welcome है। अगर आपको आज का वीडियो अच्छा लगा तो इसको एक लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने फ्रेंड्स के साथ भी इसको शेयर करें ताकि वो भी सब्सक्राइब करें और उन्हें कहें कि बेल आइकन दबाएं ताकि उन्हें नए अपडेट्स लगातार जो वीडियो अपलोड्स हैं और अदर नोटिफिकेशन है वो मिलते रहेंगे। Thanks.